रक्षा क्षेत्र में भारत आत्म नर्भरता की ओरतेजी से कदम बढ़ा रहा है रक्षा राजय मंत्री आजय भट का कहना है भारत की छवी आयातक से बदल कर अब निर्यातक की हो चुकी है और 2013 के मुकाबले रक्षा क्षेत्र में निर्यात 23 गुना बढ़ चुका है अजय भ हूँगा कि अचानक से हमने देखा कि काफी नंबर बहुत तेजी से बढ़ रहा है और जो अंतराश्च्ट इस तर पर आंकड़े आते थे वो यही दिखाते थे कि भारत केवल defense equipment को import करता है और लेकिन अब हम तो export वाले list में आते जाएं देखे अगर 2014 के बाद से हम पूरे आंकड़े देखें देश के तो हम बहुत आगे बढ़ गए हैं रक्षया शेत्र की अगर सिर्फ में बात करूँ तो उसमें पहले से हमको बहुत हलके में लिया जाता था हम एक importer देश के बारे में जानते थे हमको लोग कि हम import करने वाले देश हैं लेकिन आज जो हम लोगों ने मेहनत करी है माननी प्रधान मंत्री जी के नेतरत तो में रात दिन काम किया है उसके बाद आद हमारी image बन गए है कि हम exporter हैं कई चीज़ें बाहर के देश ले रहे हैं अब पिर से मांग करी है अपनी इच्छा जाहिर की है इसका मतलब लगातार लगातार हमारा production बहुत उत्तम quality का हो रहा है हर जगह पर तो यह हमारे लिए एक बहुत ही खुशी की बात है इतिहास हम लोगों ने रज दिया है एक दिन वो आएगा जिस दिन हम number 1 के exporter के रूप में पूरे विश्व में जाने जाएंगे अभी देखिएगा बार फरवरी 98 को ब्रह्मोस का समझोता हुआ था सब जानते हैं public domain में है और उसमें 98 के बाद निरानब्बे में अटल जी ने आधार सिला रखी और आज कहां से कहां पहुंच गे इसका मतलब मेक इन इंडिया उसी स समझ से प्रारंब कर दिया था और आज होते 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 मोधी जी ने तो इतिहास रस दिया है कि मेक इन इंडिया आपको अगर कोई चीज बनानी है तो भारत में आईए और उसका फाइदा पूरे देश को हो रहा है क्या मजबूरी है मेरी बताईए मैं अभी आपको बताती हूँ मैं अभी आपको बताती हूँ के मैंने जोगिंदर जी इनकी तरह आप भी देखें अपने फेवरेट डिबेट को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी निउज आपको रखे आगे